अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एन एम डी कैट बिगेस्ट हाउस में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको इस वीडियो की कोई भी चीज़ समझ आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स, फेलोज और उन स्टूडेंट्स के साथ इसको शेयर करें जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। आज जो टॉपिक आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स में, इस टॉपिक का नाम है न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड के बारे में लिखा हुआ है कि 1869 में स्विस फिजिशियन है हमारे पास, उन्होंने फर्स्ट टाइम इसको रिपोर्ट किया था। उन्होंने न्यूक्लिक एसिड को, उन्होंने क्या किया, when he isolated a new compound from the nuclei of the pus cells, white blood cells, ठीक है, वाइट ब्लड सेल्स के जो न्यूक्लियस था उसके पस सेल्स थे, उन्होंने एक नया कंपाउंड डिराइव किया। ओवरऑल वाइट ब्लड सेल्स के न्यूक्लियस में से हमें एक ऐसा कंपाउंड मिला है जिसको हम न्यूक्लिक एसिड का नाम दे सकते थे। This compound was neither a protein, ये जो कंपाउंड स्विस फिजिशियन ने निकाला था वो ना तो प्रोटीन था, ना लिपिड था, ना कार्बोहाइड्रेट था, तो हम इसको novel type of biological molecule कह सकते थे उस टाइम पे। He named this molecule as a nuclein, ठीक है, हमारे पास जो स्विस फिजिशियन है उन्होंने इसको न्यूक्लिन का नाम दिया क्योंकि ये जो हमारे पास कंपाउंड, न्यू कंपाउंड हमारे पास डिराइव हुआ था ये न्यूक्लिक सॉरी न्यूक्लियस में पाया जाता था, ठीक है। 1920 में basic structure and chemical nature of the nuclein was determined and was renamed as a nucleic acid because of its acidic nature, ठीक है। अब हमारे पास ये तो पता था कि ये न्यूक्लिन है, न्यूक्लिन हमारे पास जो है ये न्यूक्लियस में पाया जाता है, लेकिन 1920 में जब इसका स्ट्रक्चर डिस्कवर किया गया तो पता चला कि ये न्यूक्लिन जो न्यूक्लियस में पाया जाता है ये एसिडिक भी है नेचर में। तो न्यूक्लिन के वर्ड के साथ थोड़ा सा हमने चेंजिंग कर दी, ई आई सी की चेंजिंग कर दी, तो हमारे पास न्यूक्लिक एसिड बन गया because it is acidic in nature. Chemical nature क्या है न्यूक्लिक एसिड के बारे में, इसके बारे में पढ़ेंगे। ये क्लियर हो गया कि न्यूक्लिक एसिड की दो टाइप्स होती हैं, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स एंड राइबोन्यूक्लियोटाइड्स। हम डीएनए आरएनए बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। Both nucleic acids are linear unbranched polymers. दोनों के बारे में कहा जा रहा है कि चाहे वो डीएनए हो चाहे वो आरएनए हो, दोनों ही अनब्रांच्ड, यानी इनमें ब्रांचिंग का स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। आगे लिखा कि the monomers of the nucleic acid are called the nucleotides. Nucleotides के जो न्यूक्लिक एसिड के जो मोनोमर्स होते हैं उसे हम न्यूक्लियोटाइड्स कहते हैं। Composition of nucleotide का अगर हम डिस्कस करें तो ऐसे न्यूक्लियोटाइड्स जो डीएनए के न्यूक्लियोटाइड्स हैं हम उन्हें डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स कहते हैं और आरएनए के न्यूक्लियोटाइड्स को हम राइबोन्यूक्लियोटाइड्स कहते हैं, ठीक है। चाहे वो डीएनए का nucleotide हो चाहे वो आरएनए का nucleotide हो, उसमें पेंटोज शुगर फॉस्फेट ग्रुप और नाइट्रोजनियस बेस हमेशा मौजूद होती है। आपसे अगर पूछा गया जाए कि three main components of the nucleotide are, तो आपको बताना चाहिए कि three main components of nucleotide are pentose sugar, phosphate group and nitrogen containing ring structure. Pentose sugar के बारे में लिखा हुआ है कि अगर पेंटोज शुगर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स में मौजूद है तो उसे हम डीऑक्सीराइबोज कहेंगे क्योंकि एक शुगर है ये, और अगर यही पेंटोज शुगर हमारे पास राइबोन्यूक्लियोटाइड्स में मौजूद है तो हम उसे राइबोज कहेंगे। फॉस्फोरिक एसिड के बारे में लिखा हुआ है कि फॉस्फोरिक एसिड जो है वो हमारे पास कॉमन कंपोनेंट है बोथ न्यूक्लियोटाइड्स का, which provide the acidic properties to DNA and RNA. Phosphoric acid जाहिर सी बात है दोनों में मौजूद है, दोनों डीएनए और आरएनए में मौजूद है, और ये हमारे पास एसिडिक प्रॉपर्टीज़ को प्रोवाइड करने का काम करता है।
यहाँ पे हमारे पास मौजूद है कि नाइट्रोजन कंटेनिंग रिंग स्ट्रक्चर जिसे हम बेस कहते हैं। बेस क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके पास अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं नाइट्रोजन एटम के पास और इसको प्रोटॉन की ज़रूरत होती है। यानी अगर आप नाइट्रोजन के स्ट्रक्चर को ड्रॉ करते हैं हमारे पास तो ये बेसिकली फाइव ग्रुप से बिलोंग करता है। तो हमारे पास अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो नाइट्रोजन एटम पर मौजूद है, इसकी वजह से ये हमारे पास प्रोटॉन को एक्सेप्ट करने का काम कर सकता है। यहाँ पे मेंशन है कि दो मेजर क्लासेस है नाइट्रोजनियस बेसिस की। एक हमारे पास जो है वो सिंगल रिंग पायरिमिडीन और डबल रिंग प्योरीन्स, ठीक है। सिंगल रिंग अगर हमारे पास मौजूद है उसे हम पायरिमिडीन कहते हैं, और डबल रिंग हमारे पास मौजूद है तो उसे हम प्योरीन कहते हैं। पायरिमिडीन बेसिस के बारे में लिखा हुआ है कि इसके पास तीन टाइप्स हैं, साइटोसिन, थायमीन और यूरेसिल, सी टी यू, यानी तीन टाइप्स मौजूद हैं, साइटोसिन, थायमीन और यूरेसिल। और यहाँ पे हमारे पास लिखा हुआ है थायमीन के बारे में लिखा हुआ है कि ये सिर्फ और सिर्फ डीएनए में पाई जाती है, यूरेसिल के बारे में लिखा हुआ है कि ये सिर्फ और सिर्फ आरएनए में पाई जाती है। हमने पायरिमिडीन बेसिस को तो डिस्कस कर लिया, प्यूरिन बेसिस के बारे में लिखा हुआ है कि उसकी दो टाइप्स हैं, एडिनाइन और गुआनिन, ठीक है। एडिनाइन और गुआनिन जो है हमारे पास प्यूरिन बेसिस की टाइप्स हैं। लिखा हुआ है कि nucleotide के बनने के दौरान nitrogenous base, first nitrogenous base is linked with one carbon of the pentose sugar. जब nucleotide बनता है हमारे पास, हमारे पास जब nucleotide बनता है तो फर्स्ट नाइट्रोजनियस बेस जो होती है वो one carbon of pentose sugar के साथ जब मिलती है तो ऐसी कॉम्बिनेशन को हम न्यूक्लियोसाइड कहते हैं। जब फॉस्फोरिक एसिड लिंक्ड होता है, यहाँ पे देखिएगा एक बात और मेंशन की गई है कि जब फॉस्फोरिक एसिड जो है तो वो लिंक्ड होता है five carbon of pentose sugar के साथ। ये देखिए ये है फाइव कार्बन पेंटोज शुगर के साथ, और जब फॉस्फोरिक एसिड इसके साथ लिंक्ड होता है हमारे पास तो nucleotide बन जाता है। यहाँ पे देखिए यही बात लिखी कि when phosphoric acid is linked with five carbon of pentose sugar then a nucleotide is formed, हमारे पास nucleotide बन जाता है। ऐसा nucleotide a nucleotide with one phosphoric acid, ऐसा nucleotide जिसमें एक फॉस्फोरिक एसिड मौजूद हम मौजूद हो हम उसे न्यूक्लो nucleotide या न्यूक्लियोसाइड मोनोफॉस्फेट कहते हैं। ऐसा फॉस्फोरिक एसिड जिसके पास हमारे पास दो के साथ वो अटैच हो तो हम उसे न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फेट कहते हैं, और जिसमें वो थ्री के साथ अटैच हो तो उसे हम न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट कहते हैं। न्यूक्लियोटाइड्स के बारे में लिखा हुआ है कि which take part in the formation of DNA and RNA. ऐसे न्यूक्लियोटाइड्स जो डीएनए और आरएनए के फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके पास, उनके लिए नेसेसरी कंडीशन है, उनके पास थ्री फॉस्फेट ग्रुप्स मौजूद होने चाहिए। लेकिन जब इनकॉर्पोरेशन होती है, but during the incorporation into DNA और RNA polymer each nucleotide loses its two terminal phosphates, ठीक है। तो ये nucleotide जो हर nucleotide होता है वो अपने दो टर्मिनल फॉस्फेट्स को लूज कर लेता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स and nucleosides हैं जो टेबल में डिस्कस की गई हैं और हम इसे डिस्कस करेंगे बाद में। न्यूक्लियोटाइड्स का जब वो डीएनए और आरएनए बनाएगा तो this is the necessary condition that it must have the three phosphates, but during incorporation it loses its two terminal phosphates, अपने दो टर्मिनल फॉस्फेट्स को वो लूज कर लेता है। इस स्ट्रक्चर में देखिएगा पीछे एक और स्टेटमेंट दी गई थी कि जब फर्स्ट नाइट्रोजनियस बेस नाइट्रोजनियस बेस जब वो one carbon of pentose sugar के साथ अटैच्ड हो तो हम उसे न्यूक्लियोसाइड कहते हैं। यहाँ पे हमने पढ़ा था कि जब हमारे पास फॉस्फेट ग्रुप या phosphoric acid five carbon of pentose sugar के साथ अटैच होता है तो हम इसे nucleotide कहते हैं, और जब हमारे पास nitrogenous base first carbon of pentose sugar के साथ अटैच होती है तो हम उसे आ, क्या कहते हैं, न्यूक्लियोसाइड कहते हैं। तो ये आपको स्ट्रक्चर में देखकर I hope so अच्छे से समझ आ गया है।
Polymerization of nucleotide को हम डिस्कस करेंगे, यानी पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स कैसे बनते हैं। न्यूक्लियोटाइड्स के बारे में लिखा हुआ है कि ये भी कंडेंसेशन रिएक्शन के साथ ज्वाइन हो सकते हैं, जैसे कि प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स और लिपिड्स ज्वाइन होते हैं, इसी तरह न्यूक्लियोटाइड्स भी जो है वो कंडेंसेशन रिएक्शन के साथ ज्वाइन किए जा सकते हैं। लेकिन कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और लिपिड्स जब ज्वाइन होते हैं तो हमारे पास मॉलिक्यूल जो होता है वो रिलीज, जो मॉलिक्यूल रिलीज होता है हमारे पास वो वाटर होता है। लेकिन जब न्यूक्लियोटाइड्स एक दूसरे के साथ कंबाइन होती हैं तो हमारे पास जो मॉलिक्यूल रिलीज होता है वो वाटर नहीं होता बल्कि पायरोफॉस्फेट होता है। अब पायरोफॉस्फेट का क्या मतलब है? पायरोफॉस्फेट का मतलब ये होता है कि जब दो फॉस्फेट ग्रुप्स एक दूसरे के साथ ज्वाइन होते हैं उसे हम पायरोफॉस्फेट कहते हैं। देखिए कि जब pyrophosphate, when pyrophosphate is cleaved by addition of water, अगर हम वाटर को ऐड करके पायरोफॉस्फेट को तोड़ते हैं तो हमारे पास एक great deal of energy release होती है, यानी हमारे पास एक large amount of energy release होती है जो इस प्रोसेस को ड्राइव करती है, ठीक है। In this way nucleotides begin to link by phosphodiester bond. इस प्रोसेस में न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के जरिए से जुड़ना शुरू कर देते हैं और जो हमारे पास पॉलीमर बनता है nucleotide का उसे हम पॉलीन्यूक्लियोटाइड कहते हैं। ऑब्वियसली हमें पॉलीन्यूक्लियोटाइड ही चाहिए था और हमने इसके लिए एनर्जी कहाँ से रिलीज़ की, हमने एनर्जी पायरोफॉस्फेट को तोड़ के जो एनर्जी रिलीज़ हुई थी, यानी वाटर ऐड करके जब पायरोफॉस्फेट को तोड़ा गया था जो एनर्जी रिलीज़ हुई थी वो यहाँ पे यूज़ की जा रही है न्यूक्लियोटाइड्स के बनने में। और न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड्स के जरिए से बनना शुरू कर देते हैं और हमारे पास पॉलीमर बनना शुरू हो जाता है, यानी पॉलीन्यूक्लियोटाइड हमारे पास जो हमारी ज़रूरत थी वो बन गया है। पॉलीन्यूक्लियोटाइड के बारे में लिखा हुआ है free five phosphate group at one end and three phosphate group hydroxyl group at one end. इसने कहा कि अगर आप पॉलीन्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर को देखते हैं, यहाँ पे देखिएगा ये जो इसके पास थ्री एंड है यहाँ पे ओ एच ग्रुप मौजूद होता है और जो हमारे पास फाइव एंड है वहाँ पे हमारे पास फॉस्फेट ग्रुप मौजूद होता है। यहाँ पे थोड़ा सा आ, कुछ लिखने की वजह से ये इरेज हो गया है, लेकिन अगर आप थ्री एंड पे देखें तो ओ एच ग्रुप मौजूद होता है और फाइव एंड पे देखें तो हमारे आपके पास फॉस्फेट ग्रुप मौजूद होता है। By convention these sequences are named as five to three. अपनी आसानी के लिए हमने इस सीक्वेंस को फाइव टू थ्री का नाम दे दिया है। इसके साथ ही मैं अपनी वीडियो से इजाज़त लेना चाहूँगी। उम्मीद आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आ गया है। फिर भी अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।